Welcome friends, तो देखिए इस तरह का जो lithium charger होता है, ये भी बैटरी चार्जर देख सकते हैं, 72 वोल्ट 6 एम्पियर इस पे लिखा हुआ है, ठीक है। ये आउटपुट यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा नहीं है, ठीक है। तो ये 72 वोल्ट 5 टू 6 एम्पियर का चार्जर है। तो अगर ये ख़राब हो जाए तो हमें क्या करना होता है, देखो सीधे सीधे से मैं आपको बताता हूँ। अगर इसका मॉसफेट ख़राब हो गया है, ये वाला, ठीक है, मॉसफेट शॉर्ट हो गया है, तो आपको क्या-क्या देखना है। और अगर मॉसफेट ख़राब हुआ है तो इसकी आईसी जो है वो तो आप सीधे सीधे चेंज कर दीजिए। ये वाली जो आईसी है, इसमें जो अड़तीस बयालीस, अड़तीस तिरालीस, अड़तीस पैंतालीस कोई सी भी आईसी हो, अगर मॉसफेट उड़ा है तो आईसी ख़राब होना कंपलसरी होता है, मतलब मैक्सिमम चांसेस में आईसी ख़राब हो ही जाता है। तो ये आईसी चेंज करना ही करना है। अगर बिना आईसी चेंज करे मॉसफेट लगा देंगे तो कई बार क्या होता है, मॉसफेट फिर से दोबारा ख़राब हो जाता है। इसलिए मॉसफेट उतना महंगा नहीं रहता, दस पंद्रह रुपये के आसपास मिल जाता है, तो इसको चेंज कर ही दीजिएगा, ठीक है। तो ये मॉसफेट चेंज हुआ, इसका ये आईसी चेंज हुआ। इस केस में इसमें जो था ये भी ख़राब हो गया था, हमारा जो रेक्टिफायर है, और ये जो शंट रेजिस्टेंस है ये भी हमें चेंज कर ही देना है, इसमें तो ख़राब हो ही गया था, ठीक है। यहाँ पे जो एसएमडी हमारा रेजिस्टेंस है ये 5 किलो ओम का है, ये भी चेंज करना है, ये भी ख़राब हुआ था, ठीक है। और ये जो वन के का एसएमडी है इसको भी चेंज करना है, ये भी इसमें ख़राब हो गया था। और यहाँ पे जो सिक्स नंबर जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी वाला है, जो बाईस ओम का दो रेजिस्टेंस है, एक ये वाला है और एक ये वाला है, ठीक है। मैं आपको और करीब से दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये वाला जो बाईस ओम का है, एक ये और एक ये, इसमें दोनों ये भी ख़राब हुए थे, तो इसको भी चेंज करना है। तो इतनी सारी चीज़ें, ये वाला जो एसएमडी है ये वन के का है, ये बाईस ओम का है और ये फाइव के का है, ये तीनों एस एम डीज उड़ जाते हैं। और ये तो हमारा शंट रेजिस्टेंस है, इसको तो चेंज करना ही है, ठीक है। यहाँ से इसका पट्टी कटा था, ये सब तो दिख जाता है। मेनली <clears throat> हमारा यही रहता है मॉसफेट, ये आईसी, रेक्टिफायर, ठीक है, और इधर शंट और ये एसएमडी, ये तीन एसएमडी है जो आपको चेंज करना ही है अगर इनपुट आपका पूरी तरह से ख़राब हो गया है। इसके अलावा जो है हमारा ये फ्यूज़, देख सकते हैं इसमें ये फ्यूज किस तरह से ख़राब हुआ था, तो ये फ्यूज को भी चेंज करना है अगर फ्यूज़ लगाना है तो, या पीछे से मैंने इसको यहाँ से फ्यूज़ शॉर्ट किया हुआ है, ठीक है। तो इतना चेंज करने के बाद आपका चार्जर चालू हो जाएगा, ठीक है। और इसमें <clears throat> आउटपुट सेक्शन, सेकेंडरी सेक्शन में भी इसका ये फ्यूज उड़ा हुआ था, इसका ये डायोड उड़ा था, ठीक है। तो ये डायोड भी चेंज हुआ है और ये दोनों कैपेसिटर भी इसके ख़राब हुए थे। तो बहुत ज़्यादा पार्ट्स इसके ख़राब हुए थे बस। तो इन सबको चेंज करने के बाद ये हमारा चार्जर जो है वो स्टार्ट हो गया था, ठीक है। तो इसमें मेनली ध्यान रखना है, आईसी आपको चेंज करना ही है, मॉसफेट तो ख़राब होता ही है, तो अगर मॉसफेट ख़राब नहीं हुआ है तब आईसी हमारा ख़राब नहीं हो सकता, क्योंकि उसके बाद फिर सिर्फ फ्यूज जुड़ा होगा। तो इधर से सप्लाई एक बार चेक कर लेना है बस, बाकी फिर ये रेडी है, ठीक है। तो इस टाइप के जो लिथियम सिंगल मॉसफेट वाले आते हैं जो चार्जर लिथियम के, जिसमें अड़तीस बयालीस, अड़तीस तिरालीस और अड़तीस पैंतालीस कोई सी भी आईसी लगी हो, अगर मॉसफेट उड़ा है तो आपको आईसी चेंज करना है कंपलसरी, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये चार्जर वैसे थोड़ा वीक है। चलो तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे अगर काम का लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।